हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। साथियों, जैसा कि आपने थंबनेल में और टाइटल में देख लिया होगा, तो उसी टॉपिक पर आज हम बात करने वाले हैं। इससे पहले कल मैंने एक क्वेश्चन दिया था, सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन कौन सा था, बंदरगाह कौन सा था, तो वो लोथल था। पांच टॉप जो कमेंट्स हैं, आंसर्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। ममता ढोत, इसके बाद तो, अ, अमित जंगू, अंजू कुमारी, रुखसाना खान, राखी बसेरा, इनके टॉप करेक्ट आंसर आए। इसके बाद जो आज का क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसने शुरू करी, मतलब किसको श्रेय जाता है अंग्रेजी शिक्षा शुरू करने का इंडिया के अंदर, तो इसका आंसर आपको देना है। तो साथियों, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन आता है और क्वेश्चन ये है कि एक अध्यापक के अंदर धैर्य का होना अनिवार्य बताया जाता है। बिल्कुल सही बात है कि एक अध्यापक को धैर्यवान होना चाहिए, इसके बाद सेंसिबल भी होना चाहिए। और अगर वही अध्यापक किसी को अब्यूज करे, किसी को गलत बोले, तो आप क्या कहेंगे? क्या हम एक अच्छे समाज की उम्मीद कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आप साथियों जवाब इस पर जरूर दें। अगर एक अध्यापक अब्यूज करे, उल्टा बोले या गलत बोले या उसके अंदर धैर्य नाम की कोई चीज ना हो, तो आप क्या कहेंगे? क्या हम एक अच्छे समाज की उम्मीद कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। अगर सरकारी स्कूलों में शिक्षा का स्तर गिर रहा है तो ऐसे ही कुछ अध्यापक हैं जो अपनी जिम्मेदारी को नहीं समझते, जो जिसमें धैर्य नाम की कोई चीज नहीं होती, ऐसे लोगों की वजह से शिक्षा का स्तर गिर रहा है। अन्यथा शिक्षा के स्तर को उठाने के लिए आज भी बहुत सारे लोग कार्य कर रहे हैं। तो साथियों, अभी सीधी बात करते हैं यूट्यूब। तो अभी काफ़ी टीचर सिलेक्ट हुए हैं और आपने देखा होगा किसी भी एक वीडियो में भी अगर मैंने ये कहा हो कि एग्ज़ाम कैंसिल हो तो आप ज़रूर बताएं। आप देख सकते हैं पूरा पूरा रिकॉर्ड उठा के कि अगर कहा हो कि हाँ एग्ज़ाम कैंसिल हो, कोई भी न्यूज़ आप तक लाने का एक काम होता है कि हाँ न्यूज़ लेके आनी है, और उसमें ज़रूरी नहीं कि कोई भी चीज़ आपके लिए अच्छी होगी, हो सकता है कि कोई चीज़ आपको बुरी भी लगे, कोई चीज़ आपको अच्छी भी लगे, क्योंकि खबर हर, हर किसी की को अच्छी नहीं लगती। और कल भी मैंने एक, अ, वीडियो डाली थी जिसमें मैंने साफ तौर पे कहा था कि ये जो चीज़ें मुझे पता चली हैं ये जिन्होंने केस किया था उनसे मैंने पूछा था कि क्या चीज़ है, तो उन्होंने मुझे जो जानकारी दी, सारा बताया, कोर्ट नंबर किस में केस था, उसके बाद क्या हुआ, तो वो चीज़ें उन्होंने बोली हैं, ना कि मैंने। इसके बाद जो चीज़ उन्होंने बोली कि रीडर ने टाइप नहीं किया, वो उन्होंने बोला है, ना कि मैंने। और आप लोगों को जो गलत बोलते हैं उनको ये हक नहीं है कि किस एंगल से आप गलत बोल रहे हैं। अगर कोई साइलेंट है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी बोलेंगे। और रही बात बोलने की, बोलने, बोलना सभी को आता है, इवन एब्यूज करना भी सभी को आता है, तो आप ये ध्यान रखें। और सबसे पहले तो शर्म मुझे इस चीज़ की आती है कि आप शिक्षा व्यवस्था को कैसे चलाओगे, आप किस तरह की शिक्षा देंगे। अगर आप अपने शब्दों को ही नियंत्रित नहीं कर पा रहे तो आप क्या करेंगे। मुझे शर्म आती है ऐसी शिक्षा व्यवस्था पर। आप लोग शिक्षक बनने जा रहे हैं, आप में एक शर्म नाम की कोई चीज़ नहीं है, कैसे शिक्षक बनेंगे आप। और साथियों, ऐसे बहुत सारे ऐसे मैंने देखे हैं जो बार-बार कमेंट करके उल्टा बोलते हैं, अरे नेट क्या तुम्हारे बाप ने खरीद के दे रखा है, ये बताइए। अगर आपको कोई चीज़ पसंद नहीं आती, आपको लगता है कि ऑथेंटिक नहीं है, तो आप क्यों देखते हो? कोई पकड़ के लेके आता तुम्हें? और ये नहीं कि किसी की खामोशी को ये समझे, बोलना मुझे भी आता है, अब्यूज मुझे भी आती है। और जिस दिन अब्यूज करिए ना, ऊपर से नीचे तक गीले हो जाओगे। तो ध्यान रहे, नेक्स्ट टाइम अपने शब्दों को नियंत्रित करें और जो शिक्षा व्यवस्था है उसको सुधारें। अध्यापक बनना चाहते हैं लेकिन अध्यापक जैसे गुण होने चाहिए। और आप लोगों को देख के लगता है जो गलत बोलते हैं कि हाँ रियल में कुछ गलत हुआ है। पहले मैं नहीं बोलता था, लेकिन आप जैसे जो बेशरम लोग हैं ना, उनको देख के लगता है। मीन्स यार एब्यूज करना, इतना गंदा एब्यूज करना, ये कहाँ का संस्कार हुआ? अगर कोई न्यूज़ हुई, ऑथेंटिक लगी है या नहीं है, कुछ भी है, वो मैं साफ तौर पे बोल रहा हूँ कि वहाँ से मुझे पता चला है, वहाँ से न्यूज़ मिली है, तो इट्स नॉट गुड कि आप कुछ भी बोलेंगे। तो ध्यान रहे। और हाँ, एक चीज़ और बताता हूँ, हालांकि मैं ये छोटी चीज़ें बात नहीं करना चाहता। तो होता क्या है कि जैसे कोई भी वीडियो अपलोड हुई तो दो तीन डिसलाइक स्टार्टिंग में आते हैं, पता है क्यों? उन लोगों को न्यूज़ से या चैनल से प्रॉब्लम नहीं है, उन्हें मुझसे प्रॉब्लम है। तो भाइयों, ये चीज़ तो दिमाग से निकाल दो बिल्कुल। और हाँ, ये ध्यान रखना, मैं ऐसा नहीं कि कोई बहुत सारे आपको यूट्यूबर मिलेंगे बोलेंगे नहीं, ऐसा नहीं, जवाब आपको बहुत बड़ा भी मिलेगा। तो ध्यान रहे।
आराम से जो सही काम है वो करें, बस यही रिक्वेस्ट है आप लोगों से, एडवाइस भी है, आप समझ लीजिए, क्योंकि दुख ये होता है कि शिक्षा व्यवस्था आप कैसे सुधारेंगे। तो उम्मीद है आप समझ गए होंगे। Good bye, take care, thank you, जय हिंद।